हेलो डियर फ्रेंज, आज से हम लोग इस्टार्ट करने वाले हैं VBI subjective question, जैसे कि दोस्तों हम लोग physics, chemistry, biology का objective question को कर रहे थे, उसी तरीके से अब हम लोग subjective question को करेंगे, ठीक है, और यह जो होगा आपका chapter by chapter होगा, जैसे कि biology का chapter 1, chapter 2, chapter 3, उसी तरीके से physics का भी chemistry का भी सभी chapter का आपको sedative question करा जाएगा, ठीक है, तो आज की इस यूरियो में हम लोग करने वाले है, class 12, NCRT pattern पे है, biology का chapter 1, जिसका नाम है, जीवो में जरन, यानि कि reproduction in organism, class 12 पे अगर सबसे ज़धा question, biology में सबसे ज़धा question जो है, वो इसी chapter से पूछा जाता है, chapter 1, जीवो में जरन, ठीक ह चले, सबसे पहला question को देखते हैं, ठीक है, काफी important question है, first question, जीवों के लिए जनन क्यों अनिवार है, यह question बहुत बार पुछा जा चुका है, आपके board exam में, ठीक है, तो देखिए, जीवों के लिए जनन क्यों अनिवार है, अगर हम लोग अपनी भासा में बोलें, तो अग हम लोग पैदा नहीं होते हैं, ठीक है, अगर जनन नहीं होता, तो आज हम लोग दुनिया में नहीं आते, अगर जनन नहीं होता, तो यह दुनिया जो चल रही है, जो खरीद बिक्री ओर है, यह सब कुछ खतम हो चुके होती, यह दुनिया खतम हो चुके होती, इसलिए जन इसलिए आपको ध्यान से अपने से पढ़िए या फिर मेरा बात को सुनिए जिसके दुवारा ना सिर्फ जीवों की उत्तर जीवीता में मदद बिलती है बलकि इससे जीव जाती की निरतरता भी बनी रहती है जनन जीवों के अमरत्व में भी साहिक होता है प्राकृतिक मिरतियू वयता से जीनरता के कारण होने वाले जीवहरास के आपुरती जनन दुआरा ही होती है जनन से जीवों की संक्या बढ़ती है जननन एक ऐसा माद्यम है जिसके तुवारा लाबधायक विवन्न था एक पीडी से लेकरकि दूसरी पीडी तक अस्थांतरित होती है जननन और विकास में भी सायक होता है इन समस्त कारणों के अधार पर हम कर सकते हैं कि जनन जो है वो जीनों के लिए बहुत ज़्यादा अनिवार है, ठीक है? किसको लेंगिक जनन को, ना कि अलेंगिक जनन को, तो लेंगिक जनन को जो है, जनन की सर्वेश्ट वीदी माना गया है, अब भाई क्यों माना गया है, उसको अच्छी वीदी? देखी, लेंगिक जनन के दौरान गुंसुत्रों के अदलाबत्री होती है, सबसे पहली बार, जि जीवों के जीवित रहने के आउसर भी जो है वो अधिक हो जाते हैं अगर लेंगी जिनन से कोई पैदा होता है तो उसका जीवन जीने का आउसर है अवधी है अगर वो 10 साल यानि कि वो अगर लेंगी जिनन से दो साल जीता है तो लेंगी जिनन से वो 100 परसन है 20 साल जीएगा ठीक है है, तो यही चीज़े लेहगी जनन, 12 जीवों के जीवी तरहने का जो अवसर है, मसर के अधिक हो जाती है और क्योंकि आनुवन से कुई बनताओं के कारण, जीव जो है, वो अधिक छमतावान होता है और लहेंगी जनन से जिवों की संख्या भी बढ़ती है अतर लहेंगी जनन ही जनन की अच्छी वीदी है ठीक है तो जनन की अच्छी वीदी कौन सी है लहेंगी जनन की है वो आपको सहुझना आ गया क्योंकि इसमें जो है आउसर जीने का जीवन जो हो लंबी हो जाती है और इससे जो है संख्या भी परती है, मरता जल्दी नहीं है, तो यह एक परकार का लाब्दा है कि यह ठीक है, अब देखें डिसकोशन कोशन नमर थिरी, अलेंगे जनन दुआरा उत्पन्य हुई संतती को कलोन क्यों कहा जाता है, जो जो Android phone को अगर आप लोग यूज की होंगे, वैसे तो Android phone को सभी यूज करते हैं, लेकिन पहले की जब आने में अभी भी होता है, कलोन क्या होता है, जैसे कि एक एप को आप यूज करते हैं, कोई भी एप को यूज करते हैं, अगर उसका कोई duplicate app बना लिए आप same to same जैसे कि वार्टसप यूज़ कर रहे हैं उसी का एक दुसरा भी वार्टसप यूज़ कर रहे हैं ठीक है? Same to same वो भी वार्टसप योज़ा काम करता है लेकिन दुसरा है तो उसी को हम लोग कलोन बोल देते हैं तो वही चीज है बाई कि अलेंगे जनन दुवारा जो उत्पन हुई संतती है यानिक उत्पन हुआ जीव है जो जन दिया तो उसको हम लोग क्यों कहते हैं यहांपर समझे आकार यह वा आनुवनसिक रूप से एक समान जीव क्लोन कहलाते हैं यानिकि अगर आकार या फिर आन आनुवनसिक रूप से कोई भी जीव सवान होगा तो उसको हम लोग क्या कहेंगे क्लोन कहेंगे इंगलिस में भी क्लोन कहते हैं और हिंदी में भी उसको क्लोन ही बहते हैं अब देखें इसको समर 4 थोड़ा इंपोर्ट है ध्यान दीजिए लेंगिक जनन के प्रिणाम स्व ठीक है उत्तर देखें लेंगिक जनन के दवरान गुंसुत्रों का विने में होने से आनुवनसिक विवननताय उत्पन होती है ठीक है तो लेंगिक जनन के दवरान गुंसुत्रों का विने में होने से आनुवनसिक विवननताय होती है जो जनक से संत्ती में अस्थांतरित हो परण नए तता बेहतर गुनों युग्त संतती का जन्म होता है अतर लाइंकिक जन्म के प्रिनाम सो रूप उत्पत्ति संतती के जिवित रहने के आउसर जो है वो अच्छे हो जाते हैं ठीक है और ये कथन जो है वो हमेशा सही नहीं होता है जनकों के रोग गरस्त होने पर व जो जनक जो पैदा होने वाला जिसने जनन दिया अगर उसको कोई रोग है तो वो रोग जो है सभी को होने लगता है ठीक है तो कहीं कहीं पर लेंगिक जननल में थोरा सा घाटा लेकिन इसका जीवन जो अवधी है वो ज्यादा हो जाता है लेंगिक जननल में ठीक है जनसे क अब देखें निस कोसरन कोसरन 5 अलेंगिक जनन दुआरा बनी संतत्ती यहां कि जो अलेंगिक जनन के दौरा बनी संतत्ती से किस परकार आलग है देखे, अलेंगिक जनन दुवारा उत्पन संतान आनुवनसिक वसनाशनात्मक रूप से जनक की समान होता है यानि कि अलेंगिक जनन की दुवारा अगर कोई भी उत्पन संतान होगा, कोई भी पैदाईश लेगा तो उसका जो आनुमतिक वसनाश्टम से जो रूप है वो दोनों क्या हो जागा समान हो जाएगा अर्था अपने जनक का कलोन होती है और वो जनक का कलोन होता है यानिकि जो सका पहले होता है जो उसको जनक देने वाला होता उसका कलोन बन जाता है यंकि सेमट लूंसर उसी के जसा बन जाता है लेकिन इसी का उल्टा एकर देखेंगे लांगिक जनन्था उत्पन संताव जो है वो आनुन से गूप से जनक से अलग होते यानि कि भीन होते हैं ठीक है तो कुछ इस परकार हम लोक लांगिक जनन्न और लेंगिक जनन का जो संतती है, बड़ी संतती है, उसको अलग कर सकते हैं अब देखें निस्कोषन को सब्सक्राइब आपका 6 काफ ही इंपोट है न ध्यान दीजे अलेंगिक तदा लेंगिक जनन के मद विवेद अस्ताफिल करें यानि कि अलेंगिक और लेंगिक जनन के बीच का आपको अंदर पूछ रहा है यह भी कुछर बहुत बार पूछा जा चुका है और काईग जनन को परारूप अलेंगिक जनन क्यों मानें इस पर भी चर्चा करें ठीक है तो अलेंगिक और लेंगिक जनन में जो कुछ विवेद लेता है अलेंगिक जननर में सिर्फ एक जनक होता है लेकिन लेंगिक जननर में दो जनक होता है नर और मादा ठीक है जब तक नर और मादा नहीं होगा उसमें लेंगिक जननर उसको नहीं बोलेंगे तो नर और मादा चाहिए लेंगिक जननर के लिए वह पर अलेंगिक जननर क में नहीं होता है जनक की जननक कोषिकाओं वह बात करेंगे जनक कोषिकाओं तो tunnels तो अलेंगिक जनन जो है अब चटटाा रूप में जनक के समान होती है पिलीज लोग नोट कर लेजेगा अभी इसके नोट लेज़े क्योंकि यह कुर्षण बहुत बाद कुछा जा चुका इसलिए मैं आप 8 क्यों दे दिया आपको 5 क्यों लखना एक्जान में जबी भी पूछे तो तो इसके दुवारा उत्पन संतती जो है वो आनुमसिक रूप में जनक की समान होता है वहीं पर इसके दुवारा उत्पन संतती जो है वो आनुमसिक रूप से अपने जनक से अलग होता है जनक इकाई कली का खंड या जनक का संपुन शरीर होता है जनक की काई जो है वो कली का खंड या फिर जनक का संपूर्ण शरीर होता है वहीं पर जनक की काई जो है वो युगमक होते है यानि की गैमेट होते है अब एट कोई देखिए इस परकार का जनन निम्न अक्षेरुकी क्या लिखा हुआ । अलेंगी गेंगेंगेंगेंगेंगी जनन में आपको major difference पता चल गया अब हम लोग बात करतें काईग्जनन कुर्फी कि यहां पर आपको पूछा गया है कि भाई यह किजो काईग्जनन को प्राणूप अलेंगी जनन क्यों मना जाता है यानिकि इसको मिलब प्रारुप अलेंगिक जनन क्यों कहते हैं तो इस पॉइंट को जो है अब समझते हैं दो क्रशन पूछा गया था देखे काईग जनन अलेंगिक जनन की एक ऐसी विदी और इसमें एक ही जनन भाग लेता है तता इसकी दुवड़ा संपन संतती आनुवन सिक वा आकिरिकी में भी अपने जनक के समान होती है इस परकार हम कह सकते हैं कि काईग जनन वाश्तर में प्रारुप अलेंगिक जनन है तो इस परकार हम ल offenses कह सकते हैं इसमें जो एकी जनक भाग लेता है और इसका दुवारा जो उत्पनस संतती है वो आनुवनसिक और आकारे की रूप में अपने जनक के समान होता है और इस परकार हम कर सकते हैं कि काईक जनन जो है वास्तव में प्रारूपिक अलेगी जनन है ठीक है अब देखे प्रश नमबर काडे करता है तथा नए पौधे में विक्सित हो जाता है मात्र पौधे के काईक अलंग जैसे कि जर हो गया तना हो गया पत्ती हो गया कलिका हो गया आधी से नए पौधे का पुनर जनन काईक परवरदन कहलाता है और काईक परवरदन के दो उधारन निम्ण है तो काईक प प्यूपत उधारत ने तो भाई काई परवर्दन से हम लोग एही समझते हैं अब उसका उधारत देख लिए सबसे पहला है अजूबा यानि कि बरायो फिलम थीक है तो अजूबा के पौधे में पत्तियों के किनारों से पादव काय उत्पन होते हैं जो मात्रे पौधे से अल परवर्द संदियों में कलिकाएं इस्तित होती है तथा पड़ती है कलिकों नए पौधे को जंदेती है ठीक है तो यह कुछ इस परकार दो उधारन जो है आपका हो चुका है चलिए वाइस जो है वह किलिए रागी है ठीक है अब देखिए नेश कोर्शन कोसर परजनक चरन हो गया फिर जिरनता चरन या फिर जिरना वस्ता हो गया तो इन सभी चीजों पर आपको वयाक है यानिकि एकस्प्लानेशन करने के लिए कह रहा है चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते है किशूर चरन के बारे में ठीक है किशूर चरन थी हां से देखेंगे इस किशूर चरन वाला पॉयंट को सभी जीवधारी लेंगी ग्रूप से परिपकव होने से पुरू एक नस्चित अवस्ता से होकर गुजरते है यानिकि कोई भी जीवधारी अगर लेंगी ग्रूप से परिपकव होने से पहले एक नस्चित अवस्ता से होकर गुजरता है इसके बाद ही वह लेंगी जिनन कर सकते हैं, इस अवस्था को प्राणियों में किसुर चरण, या फिर अवस्था तथा पौधे में काईक अवस्था कहते हैं, इसकी अवधी जो है वो भिन जियों में भिन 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 होती है, ठीक है, तो किसुर चरण जो है आपको समझ में आ पर्जनक चरन अब किसवरा अवस्था जो है वह होता है आपका दोस्तों 12 साल से लेकर के 19 साल तेक इसी को बोलते है किसोरा आवस्ता ठीक है तो किसोरा आवस्ता जो है 12 साल से 20 साल या फिर 19 साल होगा तो किसोरा आवस्ता अत्वा काई प्रावस्ता की समाप्त होने पर परजनक चरन अत्वा जनक प्रावस्ता प्रारम हो जाता है जिसको हम लोग परजनक चरन भी बोलते है या फिर जनन प्रावस्ता बोलते है यह आपका शुरू हो जाती है और पौधिय में इस अवस्ता को असपष्ट पहचाना जा सकता है क्योंकि पौधिय में पुस्पन यानि कि फोलोडिंग प्रारम हो जाता है और प्राणियों में अनेक शालरी कि आपकारी की प्रेवरतान आ जाते है इस चरन में जीव जो है वो संथति उत्पन करने योग हो जाता है यह आवस्ता विबिन जीवों में अलग-अलग होती है तो कुछ इसपरका परजनक चरन हो गया अब बात करते हैं जीरनता चरन या फिर जिरनवस्ता ज यह जिर्नता जो है वो जिवन चक्रा की अंतिम आवस्ता अथ्वा 3 आवस्ता होती है। जिरनता चरण या फिर जिरनावस्ता यानिके सेसेंट फेज ठीक है तो कुछ इस परकार हम लोग किशोर चरण परजनक चरण और जिरनता चरण के बारे में पर चुके है अब नेस कुछन देखिए को सब्सक्राइब नाइन अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं शेर करते हैं अब दीखिए निस कुछ नाइन अपनी जटिलता के बावजिद बड़े जिऊने लेंगिग परजनन को पाया है क्यों यानि कि बहुत ज़्यादा जटिलता के बावजूद बड़े जो जीव है वो किसको पाया है लेंगिक परजनन को क्यों पाया आकर तो देखते हैं देखें लेंगिक परजनन जो है वो जटिलता था धिमी गती से होने के बावजूद भी अनेक रूप से उत्तम तो उस परकार जो है नए लक्षन का विक्सित होना शुरू हो जाता है जो कि पीरी दर पीरी अस्थांतरित होते रहते हैं और जो कि उसका दादा से बापा पापा से बेता इस तरीकी से जो है बलते रहती है एक जगर से दूसरी जगर जाती रहती है यानि कि अस्थांतरित होते रहते है ठीक है और गुंसुत्रों के आदान परदान से विबन नता जो कि जयव विकास में सायग होती है अपने इन ही गुणों के कारण बड़े जीवों में लेंगी जिवों में पाया जाता है अब देखेंगे इस कुस्छन नमर्ट 10 को काफी इंपोर्ट नमर्ट 10 भी और थोरा सा बड़ा भी इसको देखेंगे और यह इस वीडियो का लाश् देखेंगे व्याखा करके बताएं कि अर्धसुत्री विवाजन तथा यूगमग जनन सदयव अंतर संबंदित अंतर बद होते हैं यानि कि व्याखा करने के लिए कि अर्धसुत्री विवाजन जो है वो यूगमग जनन सदयव अंतर संबंदित यानि कि अंतर बद होते हैं देखे हैं लेहिक जनन करने वाले जीव धारियों में परजनन के समय अर्धो सुत्री विवाजन याइगी मयोसिस तथा यूगमक जननन याइन के गेमेटोजेनेसिस प्रेक्रियाएं होती है तक्रानों के रहे जननन को अंडवानों की निर्मान को अंड़जनन कहते है इनका निर्मान जो है वो करंसर नर्थ तथा माधाज जन्दो यानि कि गुनांडस में होता है युगमों को मैं गुन्सोत्रों की संक्या आधी रह जाती है तो कुछ इस परकार का आपर वैका करके बता रहें कि अर्दसुत्री विवाजन जो हो युगमों सदय अंतर संबंदित होते हैं अब आपर थोड़ा सा और देखिए अर्था युगमों जो है वो अगुनित यानि कि हैपलोईड होते हैं तो आज दोस्तो हम लोगों ने क्वेशन अमर 10 तक कवर किया था उमीद करता हूँ आप लोगों को ये काफी मजा आ रहा होगा आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बता दीजेगा कि क्या आप लोगों को मजा आ रहा है ताकि हम कल से रेगुलर इसको बना शखें ठीक है तो इसी तरीकी से बैलो जी का आपका फर्स चेप्टर का जो टेन कोशन कम्पिलिट हुआ है इसको हम लोग पार्ट वन मा लेते हैं फिर आपका पार्ट टू भी आएगा पार्ट थरी भी आएगा आप लोग को नीचे डिस्केशन पर लिक मिलेगा वहा से देख लिजएगा पैलो जी का सज्जेटिव कोशन का ठीक है अब लोग इस चेप्टर में टेन को कवर किये कोशन थोरा सा थोरा सा बहुत अच्छा था थोरा नहीं बहुत अच्छा था तो इस परकार का आपको मजा आया होगा चले फिर मिलेंगे नारदों में आपने इक पार शेयर करेंजेगा जम करेंगे अपने दोस्तों को ठीक है चलिए